और रात रात में इस पे आ गए पांच लाख व्यूज। बड़ा अच्छा पैसा बनाया। कि दूसरे की चीज आप अपने चैनल पे अपलोड नहीं कर सकते। बॉलीवुड के म्यूजिक डाल के महीने के लोग करोड़ों रुपए पैसा बना रहे हैं। दोस्तों आज ना मैं पूरा क्लियर करने वाला हूं कि 2024 में क्या ये एनिमल मूवी या इसके ऐसे 90s वाले मूवी, सन्नी देओल की मूवी, अजय देवगन की मूवी, या फिर ऐसी सन्नी देओल की फाइट वाली मूवी है ना, जो लोग लेबर क्लास के लोग जनरली रात को थक हार के सुनते हैं बेचारे, क्या ऐसी मूवियां डाल डाल के लोग पैसा बनाते हैं? थोड़ा समझते हैं इस मेथड को। आज से तीन चार साल पहले मेरे कई ऐसे मित्र हैं जिन्होंने करोड़ों रुपए बनाए इस इंडस्ट्री से। कैसे समझाता हूं इसका गेम पूरा। हुआ यूं था कि सबसे पहले जितने भी ये मूवीज का गेम होता था ना, जितने भी ये मूवीज ये लोग बनाते थे, इसमें क्या होता था कि रात को यानी कि शाम को सात से आठ बजे कोई स्टेट ये लोग बैन कर देते थे, राइट। किसके थ्रू? ये नो कंटेंट आईडी, या आपने सुना होगा कि एमसीएन के साथ ये काम करते थे लोग, राइट। एक एमसीएन चैनल नेटवर्क से जुड़े रहते थे। उस मूवी के थ्रू क्या करते थे, शाम को सन्नी देओल की या कोई अजय देवगन की है ना मूवी क्या करी इन्होंने डाली, और रात रात भर में जितने भी लेबर क्लास के लोग हैं, भाई साहब ये रियलिटी मैं आपको बता देता हूं, रात में डाली और रात रात में इस पे आ गए पांच लाख व्यूज। पांच लाख व्यूज आ गए, सुबह होके कर दी डिलीट, बात खत्म। बड़ा अच्छा पैसा बनाया, पांच लाख व्यूज आ गए, पैसा बन गया, पांच लाख छह लाख व्यूज आ गए, पैसा बन गया। इनफैक्ट हमारी कई स्टूडेंट है जिन्होंने अभी भी ऐसी गलतियां करी थी, लेकिन उनको समझ आ गया कि अब ये चीज पॉसिबल नहीं है। ये सब करके इसके क्लिप्स टेलीग्राम पे, फेसबुक कम्युनिटी में, फेसबुक ग्रुप में, है ना, ऐसा जगह डाल के लोगों को बताया जाता था और लोग वहां से आते थे डाउनलोड करने के लिए मूवीज वगैरह को। तो यूजली ऐसा चलन था लोगों पे पैसा बनाने का। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे फर्स्ट रूल ऑफ कॉपीराइट आपको समझाता हूं। मेरे पास पूरी यूट्यूब की ये स्क्रिप्ट है जो मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं, जो कॉपीराइट की पूरी पॉलिसी जो मैंने इसके ऊपर रिसर्च की है, इसमें साफ लिखा हुआ है, मैं स्क्रीन पे भी दिखा देता हूं कि creator should only upload video that they have made और they are authorized to use. साफ यहां पे लिखा है कि that means that they should not upload video that they don't make, कि आप वो वीडियो अपलोड नहीं कर सकते जो आपने खुद नहीं बनाई है। उसके बाद लिखा है और use content either video that someone else own the copyright to such music track, है ना, या फिर स्पिनिट, या फिर कोई इसका छोटा सा पार्ट ही क्यों ना हो, copyrighted program of video made by other user without necessary authority. कहने का मतलब सिंपल ये है भाई साहब कि दूसरे की चीज आप अपने चैनल पे अपलोड नहीं कर सकते। अब एक सवाल आता है कि सर बहुत सारे यूट्यूबर्स जो हैं इतने सारे वीडियोस पे आप अपलोड करते हैं, आप जाके देखो सर बहुत से लोग अलग-अलग कंटेंट का वीडियो अपलोड करते हैं, म्यूजिक का, गाने का, सर हम क्यों नहीं कर सकते? तो यहां पे समझने वाली बात यह है कि सबसे पहला आता है एक fair use policy. Fair use policy. Fair use policy के अंदर में अगर आपने कोई वीडियो बनाई, जैसे जितने भी लोग रिव्यूज वीडियो बनाते हैं, अगर आपने वीडियोस बनाई और उस पूरी वीडियो का, जैसे मान लीजिए एक वीडियो है, ये वीडियो कितने मिनट की है, ये वीडियो आठ मिनट की है, इस आठ मिनट की वीडियो में आपको, अब वो video totally depends on you है, लेकिन आपको लगता है कि आपके समराइजेशन में उसका एक छोटा सा रोल था, तीन सेकंड का, पांच सेकंड का, सात सेकंड का, और आपको वो दिखाना था, आपने दिखा दिया। अगर इन दैट केस सामने वाले को कोई दिक्कत नहीं, आप यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर वो सामने वाला उस पर क्लेम करता है तो वो उसकी वीडियो मानी जाएगी। बट फेयर यूज पॉलिसी में सम टाइम कुछ वीडियोस में इंडिया, क्योंकि लॉ उतना स्ट्रांग नहीं है, यूट्यूब की अपने लॉ हैं, इंडियन लॉ अलग हैं, तो ये कहता है भाई साहब हर जगह मैं नहीं पढ़ूंगा अगर सामने वाले ने पूरा क्लेम कर दिया तो। लेकिन फेयर यूज की पॉलिसी में पूरी वीडियो आपकी है और आपका बस उसको रोल रिप्रेजेंट कर रहा है, तो कई जगह आप लगा सकते हो। इसलिए आपने बहुत सारे ऐसे मीम्स पेज देखे हैं जहां पे लोग कैरी मिनाटी अलग अलग कंटेंट क्रिएटर वीडियो बनाते हैं और दबा के मीम यूज करते हैं, और वो फेयर यूज की पॉलिसी में लीगल माना जाता है। और दो तीन जगह और भी है, जैसे क्रिटिसिज्म आ गया, जैसे न्यूज आ गया, कमेंट्री आ गई, इन कुछ दो तीन जगहों पे ये चीजें कई बार इंप्लीमेंट कर दी जाती है, क्योंकि क्रिटिसिज्म आप किसी चीज पे कर रहे हैं, किसी टॉपिक के ऊपर अपनी राय रख रहे हैं ना, क्रिटिक्स जो होते हैं, या कोई न्यूज चैनल है, कोई कमेंट्री है, तो ऑब्वियसली रिलेटेबल होगा, तो वहां भी ये चीज सस्टेनेबल की जाती है। अब बात आती है कि सर किसी को कॉपीराइट स्ट्राइक देनी हो, क्लेम देना हो, तो कौन-कौन से तरीके होते हैं जिनसे दिए जाते हैं। तो सबसे पहला है वेब फॉर्म। इसे हम डीएमसीए से भी जानते हैं, यानी कि डिजिटल मिनिमम कॉपीराइट एक्ट से। यानी कि जो डीएमसीए है क्या, ये समझते हैं डीएमसीए। अब सर इसका रोल यही है जो एक बार में ही मल्टीपल चैनल पे कॉपीराइट डाल सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा बड़े-बड़े चैनल्स होते हैं, आपने देखा होगा आपकी वीडियोस पे, या फिर आपका जो चैनल है, है ना, आपके चैनल पे एक बार में ही 20 वीडियो पे कॉपीराइट स्ट्राइक आ गई, है ना, एक साथ में, मतलब सारे क्लेम चले गए और दो कॉपीराइट स्ट्राइक आ गई। कई बार आपने देखा होगा 30-30 वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम चला गया। तो यही वो मेथड है डीएमसीए, जिसके through like channels web form के थ्रू कई यूट्यूब चैनल, म्यूजिक कंपनियां एक साथ कॉपीराइट क्लेम डाल देती हैं और सारा पैसा अपने पास बटोर लेती हैं। दूसरा है copyright matching tool. Copyright matching tools, इसके अकॉर्डिंग एक साथ ही, जैसे फॉर एग्जांपल आपने कोई वीडियो डाली और मैचिंग टूल ने दिखा दिया कि भाई आपकी वीडियो जो है वो सामने वाले से मैच कर रही है, तो वहां पे कॉपीराइट क्लेम आप डाल सकते हैं। तो एक सिंपल तरीका है, ऑटोमेशन में इस तरीके से किया जाता है। और थर्ड नंबर पे आता है कंटेंट आईडी। कंटेंट आईडी का मतलब सिंपल ये समझिए कि जैसे आपका आधार कार्ड है जी, है ना, आपका आधार कार्ड है, अब आपका आधार कार्ड आप पे ही अप्लाई होगा ना, मेरा आधार कार्ड कहीं भी आप डालेंगे तो मेरी फोटो आएगी। तो वैसे ही है, आपने बड़े-बड़े सिंगर्स जो होते हैं, कंपनीज हैं जैसे T Series, Zee business, T Series, Zee music, है ना, ये क्या करती है, हर म्यूजिक का, हर म्यूजिक का हर म्यूजिक का एक कंटेंट आईडी उठा लेती हैं। अब इस कंटेंट आईडी में जहां भी वो म्यूजिक डालेंगे या गाना मुंह से गाएंगे उस पर आपको कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा, वो सारे पैसे उस चैनल को चले जाएंगे, बात खत्म। मैं आपको एक ऐसा ही चैनल दिखाना चाहता हूं जो आपको सस्पेंस क्रिएट कर देगा। देखिए, समय की धारा में उम्र बह जानी है, जो घड़ी जी लेंगे वही रह जानी है, है ना। इस चैनल पे जब आप आएंगे, सात लाख बीस हजार सब्सक्राइबर हैं इस चैनल के, अगर आप देखें तो। अब तक इन्होंने 167 वीडियो डाली है, है ना। क्या डाला है? सारे के सारे म्यूजिक्स है, है ना। किशोर कुमार के, ओल्ड पॉपुलर देख लेंगे तो पॉपुलर में है, ओ मेरे, मैं तो गाना भी नहीं चाहता भैया, तो मेरे कॉपीराइट पे क्लेम आ जाएगा, है ना। या बॉर्डर के गाने हैं, मेहंदी के गाने हैं, पुराने पुराने लाइक लता मंगेशकर के गाने हैं, सारे गाने डाल रखे हैं भाई ने। अब यहाँ पे चल रहा है, दो चीजें हो सकती है, मुझे इस चैनल के बारे में आइडिया नहीं है क्योंकि मैंने इसका पूरा जांच पड़ताल करने की कोशिश करी, कहीं भी ऐसा कोई कॉपीराइट एक्ट इनका खुद का अपना लिया हुआ नहीं है। होता क्या है, ऐसे चैनल ना बल्क में बी है ना, बल्क में क्या करते हैं, बाय कर लेते हैं। क्या बाय कर लेते हैं? सॉन्ग्स, जो पुराने नाइंटीज़ के पुराने पुराने सॉन्ग है ना, वो थोक के भाव में मिलते हैं। होता नहीं है, किताब शॉप पे जाओगे तो बोलेगा भैया ये सारी किताबें आपको मिल जाएंगी सौ रुपए किलो, और एक बोलता सौ रुपए किलो, उठाया दस बीस निकल के आ गई, राइट। अरे भैया वो किताब ही तो है, ज्ञान तो उसमें भी होगा ना। वैसे म्यूजिक में भी है, आजकल के नए नए म्यूजिक इंडिविजुअल बिकते हैं, लेकिन पुराने नाइनटीज, उससे भी पुराने एट्टीज सेवेंटीज के गाने कैसे मिलते हैं? थोक के भाव में। तो कुछ लोग ऐसे लोग जाते हैं जो कहते हैं भाई साहब हम बीस लाख रुपए देंगे, ठीक है, हमें ये पूरा का पूरा सौ गाना दे दो, है ना, पचास लाख रुपए देंगे, हमें ये बीस फिल्में दे दो। ऐसा कुछ फिल्में बिकती हैं। अच्छा, बिकने का रूल क्या होता है कि भैया मैं हूं ओनर, तेरे को ही बेच दिया, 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 जा जो करना है कर ले। ऐसा नहीं कि सोलो बेचा कि आपको मैंने पचास लाख दिया, आपने सर मुझे ही कॉपीराइट दिया, ऐसा नहीं है, क्योंकि लोगों को यूट्यूब पे डालना होता है। तो इस तरीके से भी कुछ बिजनेसेस किए जाते हैं जो लोग इस तरीके से काम करते हैं, ये समझिए। तो जो लोग यूज करते हैं ना भाई साहब, क्या पता वो बीस तीस लाख दे खरीद के आया हूं। ये बात मैं आपको इसलिए जोड़ ठंडे से कह रहा हूं, मेरा एक दोस्त है जो इस टाइप के बिजनेस करता है, हॉलीवुड से जाता है, लाइक फिल्में खरीद के लाता है, इंडिया में डब करा के दबा के चैनलों पर डालता है, और भाई साहब महीने के करोड़ों कमाता है। मैं आपको सच बता रहा हूं, बॉलीवुड के म्यूजिक डाल के महीने के लोग करोड़ों रुपए पैसा बना रहे हैं। अब बारी आ जाती है यहाँ पे एक एमसीएन की। एमसीएन बेसिकली एक एजेंसी है पूरी, जो कंटेंट आईडी, मैचिंग टूल्स और ये सब ज्यादातर उनके लिए काम करते हैं जो मूवीज या फिर कोई रोस्टर हो गया उसके लिए, जहां पे कॉपीराइट ना आए तो वो कॉन्टैक्ट कर ले, कोऑर्डिनेट कर ले किस एजेंसी से है। तो ज्यादातर ऐसी एमसीएन जो है वो आपसे पचास परसेंट आपका एडसेंस रेवेन्यू ले लेंगे। मतलब यूट्यूब ना, यूट्यूब क्या क्या है, यूट्यूब ने कई एमसीएन बनाए पहले। उनका काम यह था कि भैया तुम यूट्यूबर्स की हेल्प करो, है ना, यूट्यूबर्स की हेल्प करो। हेल्प इन द सेंस कि भैया अच्छी बात है ना, मैं यूट्यूब डायरेक्ट सपोर्ट, इतने एम्प्लॉय नहीं है कि पूरी दुनिया में यूट्यूबरों की हेल्प कर पाए, तो उसने एजेंसी बनाना शुरू कर दी एमसीएन। अभी एमसीएन यूट्यूबर की हेल्प करने की जगह परेशान और करने लग गया भाई साहब काफी यूट्यूबरों को। तो, तो ये क्या करते हैं, पचास परसेंट साठ परसेंट अपने पास रख लेते हैं और बाकी देते हैं। ज्यादातर बेनिफिट उनका होता है जो सिंगर्स हैं, राइट, जो रोस्टर्स हैं।
ऐसे लोगों का बेनिफिट एमसीएन से जुड़ने का होता भी है कई बार, पर हम जैसे Creators के लिए नहीं है ऐसा, क्योंकि हम अपना कंटेंट बनाते हैं, करेक्ट। तो अगर आपका सोलो कंटेंट है तो प्लीज एमसीएन में मत जुड़िएगा, नहीं तो आप परेशान हो जाएंगे। मेरे पास दो तीन चैनल है, मैं नाम बता सकता हूँ। स्टडी आईक्यू, ये भी पहले यूएस की एक एजेंसी थी, उसके साथ जुड़े हुए थे क्योंकि उनके पास कॉपीराइट स्ट्राइक आ गई थी। एक और है कूल मित्रा करके एक लड़का है, उससे जो, जो काफ़ी प्रॉब्लम हो गई थी एक जगह। और भी दो दो तीन कंटेंट क्रिएटर है जो हमेशा परेशानी दिखे इन एमसीएन से जुड़ के। इसके अलावा दो तीन और एजेंसी होती है जिसका काम होता है कॉपीराइट मीडिया एजेंसी। इन एजेंसी का काम यह है कि भैया इंडिविजुअल बॉडी होती है, ये आपके लिए काम करती है। अभी मेरे एक मित्र थे, उनके साथ ऐसा प्रॉब्लम हो गया था, तो मैंने उनको नंबर दिया, उसने पूरे चैनल पे स्ट्राइक मरवा दी। तो ये रियलिटी है जी। कुछ एजेंसी है मार्केट में जो वर्क करती है। अगर आप लाइक मान लीजिए मेरा आपके साथ एक लीगल बाउंड है, आप यूट्यूबर हो, मैं यूट्यूबर नहीं हूँ, लेकिन अब आप चैनल चला रहे हो, आपने मुझे गायब कर दिया, तो मैं कैसे स्ट्राइक दे पाऊंगा? मेरे पास तो कोई चैनल भी नहीं है दूसरा। तो मेरे पास लीगल डॉक्यूमेंट है, मुझे कोर्ट जाने की जरूरत नहीं है। मैं उस, उस जो एजेंसीज है उसके पास जाऊंगा और वो एजेंसी जो है वो यूट्यूब से कनेक्शन होते हैं, वो यूट्यूब से उनकी लाइक मार्केटिंग एजेंसी या उनकी जो कॉपीराइट टीम्स है उनसे डील करके कि भैया देखो हमारे पास ये लीगल है, सारा मेल वेल करके स्ट्राइक दिलवा देता है। ये हमने देखा है, तो इसमें मैं डिनाई नहीं कर सकता, ये एक रियलिटी है। तो भैया सीधी सी बात है, एट द एंड मेरा कंक्लूजन ये है कि मूवी वूवी के चक्कर में क्यों पड़ना है ना, खुद की मूवी बनाओ ना यार, है खुद की मूवी बनाओ ना, खुद इतना बढ़िया काम करो कि लोग आएं, लोग आपको देखें, लोग आपसे सीखें। तभी तो मैं कहता हूं हमारा जो ये कोर्सेज भी है ना, यूट्यूब मास्टरी कोर्स, हम इसमें सिखाते हैं बच्चों को। कुछ लोगों ने कहा सर आप रिकॉर्डिंग देते हैं समझ नहीं आता। अरे भैया रिकॉर्डिंग कोर्स उनके लिए है जो जॉब गोइंग है, समय नहीं मिलता, पूरा वीडियो देखिए, डाउट सेशन के लिए मैं बैठा हूं, आज भी मेरी डाउट क्लासेस वीडियो के बाद। दूसरी बात, कुछ लोगों को लाइव सीखना है तो भैया हम सिखा रहे हैं ना यार, अट्ठाईस जनवरी से पूरा लाइव कर रहा हूं मैं अपने चैनल पे, है ना, इन द सेंस कि हम अपने लाइक ऐप में पूरा लाइव सिखाते हैं बच्चों को। एक महीने का कोर्स है, आइए सीखिए, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट है जी। इतना सस्ता कोर्स हम दे रहे हैं टू ट्रिपल नाइन में, मार्केट में कहीं नहीं मिलेगा। तो जल्दी से इस नंबर पे कॉल करके पूरी डिटेल ले सकते हो उस कोर्स के रिगार्डिंग, ठीक है। तो मूवी का पूरा सिस्टम आज मैंने आपको समझा दिया, डेफिनेटली आपको कॉपीराइट टूल्स, मैचिंग टूल्स सारे समझ आ गए होंगे। कैसा लगा वीडियो वो भी कमेंट करके जरूर बताइए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।